देखो एक कहानी सुनाता हूँ तुम्हें। हमारे स्कूल में क्या होता था कि जो लैब्स होती हैं ना, उनके नंबर्स होते थे। तो हम जाते थे कंप्यूटर लैब में, तो हम, मुझे जो नंबर याद है वो है नंबर फोर। हमारी जो लैब नंबर होता था फोर होता था। तो एक दिन के वी संगठन से एक मैसेज आया, मतलब मेल आया हमारे प्रिंसिपल को। उन्होंने बोला कि आप लैब नंबर्स हटा दो, अब लैब नंबर्स की जगह आप लैब का नाम लिखोगे, क्योंकि इससे बहुत दिक्कत होती है बच्चों को भी और टीचर्स को भी। तो अभी जो करंटली उस लैब के अंदर जो टीचर्स बैठती थी ना, जो हमें पढ़ाती थी कंप्यूटर, तो उनको अपनी लैब्स के बाहर एक बोर्ड लगाना था जिस पे उस लैब का नाम लिखा था। ओके, तो हमारी टीचर ने बोर्ड तैयार कर लिया एंड वो बोर्ड एक बच्चे को दे दिया कि बेटा ऐसा करो, चार नंबर जो लैब है ना उसके बाहर जाके ये वाला बोर्ड लगा दो, आज से उस लैब का नाम चार नंबर नहीं होगा, कंप्यूटर साइंस लैब होगा। तो बच्चा आता लगाता है। ओके, तो अब सेम काम स्कूल के डेटाबेस में भी करना है, लैब नंबर फोर को रिप्लेस करना है कंप्यूटर साइंस से। तो अब वो डेटाबेस में कैसे करना है मैं आपको ये दिखाता हूँ। ओके, तो उसको करने के लिए ना यार हम कमांड यूज़ करेंगे D B dot school dot update one. Okay, तो पहले फ़िल्टर करवाएंगे, फ़िल्टर में लिखेंगे हमारी जो एरे है उसका नाम, एरे में जो वैल्यू है, ओके, जो हमें फ़िल्टर करवानी है, मतलब सर्च करनी है। तो ये क्या करेगा, इस एरे के अंदर देखेगा कहीं फोर है, अगर फोर होगा तो उसका इंडेक्स रिटर्न कर देगा। ओके, एंड फिर क्या करेंगे हम, सेट ऑपरेटर का यूज़ करेंगे। फिर सेट ऑपरेटर का यूज़ करके हम क्या करेंगे, लैब्स डॉट डॉलर का सिंबल यूज़ करेंगे। अब ये क्या करेगा, ये जो डॉलर का सिंबल है ना, ओके, इस डॉलर के सिंबल में जो इसने इंडेक्स रिटर्न करा हुआ, ओके, वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे वन आ जाएगा अभी। ओके, क्वेरी अपने आप इसको रिजोल्व कर लेगा, यहाँ पे अपने आप वन डाल देगा। और फिर वहाँ पे क्या डालना है हमें, कंप्यूटर साइंस। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कंप्यूटर साइंस, क्योंकि आज से चार नंबर लैब का नाम क्या हो गया, कंप्यूटर साइंस। ओके, तो enter, matched count, modified count, ये देखो हो गया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ओके।